Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज मैं लेके आई हूँ general knowledge का थर्ड Chapter जो कि होने वाला है बहुत ज़्यादा interesting, stories in stones. Okay, stories in stones. वैसे तो आपको स्टोरीज बहुत पसंद होंगी, सुनना पसंद है, बताना भी पसंद है, क्योंकि कुछ कुछ बच्चे स्टोरी टेलर होते हैं। ओके, सो अच्छी अच्छी कहानियाँ, राजा रानी की कहानियाँ, भूत प्रेतों की कहानियाँ सबको बहुत पसंद है। लेकिन चिल्ड्रन, इस Chapter में हम बातें करेंगे स्टोन्स की स्टोरी के बारे में। Yes children, stories in stones. जो पत्थर है चिल्ड्रन, उन्होंने ही काफ़ी कहानियाँ बताई हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम स्टोन्स तो नॉन लिविंग थिंग है, वो कैसे स्टोरीज बता सकते हैं? सो चिल्ड्रन, हमने ये सारी स्टोरीज स्टोन में से निकाली है साइंटिस्ट की हेल्प से, क्योंकि साइंटिस्ट तो हमेशा कुछ ना कुछ खोज करते ही रहते हैं। तो चिल्ड्रन, जो साइंटिस्ट थे उन्होंने पत्थरों की मदद से बहुत सारी चीज़ें डिस्कवर करी जिनके बारे में आज हमें पता चल रहा है। Okay children, so we will start the chapter stories in stones. Okay, so children, जैसे कि हमें पता है कि कई साल पहले क्या था, अर्ली मैन होते थे, है ना। अर्ली मैन क्या होते थे? अर्ली मैन के पास में कोई भी चीज़ें नहीं होती थी। जैसे आज हमारे पास कितनी कंफर्टेबल लाइफ है, we have phones, we have fans, we have bed, we have clothes to wear. लेकिन चिल्ड्रन, जो आपके एंशिएंट पीपल थे, जो अर्ली मैन हुआ करते थे, उनके पास में कपड़े नहीं होते थे, उनके पास गाड़ियाँ नहीं होती थी, और बोलो तो उनको आग, पानी, ये सब कुछ भी नहीं मालूम था। धीरे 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 चिल्ड्रन उन लोगों ने चीज़ें बनाई और काफ़ी मेहनत से बनाई। ओके, और आज जो हम इतने कंफर्टेबल रहते हैं, इतने आराम से रहते हैं children, this is all because of early man. जो सारी चीज़ें उन्होंने धीरे धीरे सालों सालों निकाली, आज जाके चीज़ें वो क्या हो गई है, मॉडिफाई हो गई हैं और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हो गई हैं। Okay, so we will learn about those era children. सालों साल पहले लोगों ने किस तरह से चीज़ें खोजी होंगी, कैसे समय निकाला होगा, किस तरह से टाइम बताया होगा, कैसे समझा होगा कि यस अभी 12 बजे हैं, 2 बजे हैं, अभी 3 ओ क्लॉक हुआ है, अभी 6 ओ क्लॉक हुआ है। It was a biggest thing children, क्योंकि उनके पास कोई भी चीज़ें नहीं अवेलेबल थी, ना ही क्लॉक था, ना ही वॉचेस थी, बट स्टिल चिल्ड्रन उन्होंने उस समय जो भी चीज़ें अवेलेबल होती थी उसकी मदद से बहुत सारी चीज़ों की डिस्कवरी की। Okay, so This is the rock you can see children, ये आप देख रहे हैं ये कैसा आपका एक केव्स है और पत्थरों का बना हुआ केव्स है। चिल्ड्रन, सालों पहले लोग इन केव्स में ही रहते थे क्योंकि उनके पास घर नहीं थे। अभी जो हमारे इतने कंफर्टेबल घर होते हैं जिसमें हमको बेड मिलता है, चेयर मिलती है, चिल्ड्रन उस टाइम पे आपको लगता है कि हाउसेस होते थे, कौन हाउस बना के देगा उनको? सो चिल्ड्रन वो इस तरह की गुफाओं में रहते थे ताकि प्रोटेक्टेड रह सकें, isn't it? So it is written long ago, सालों पहले, ओके, बहुत समय पहले, some people live in India lives in caves. तो some people in India lives in caves. कुछ लोग जो थे चिल्ड्रन वो कहाँ रहते थे? गुफाओं में रहते थे, केव्स में रहते थे। And the picture of a cave you can see children, इस तरह की गुफाओं में रहते थे। Okay, the caves were dark but caves were safe. अब चिल्ड्रन उस समय तो देयर वाज नो इलेक्ट्रिसिटी, है ना, ना ही उनके पास में कैंडल होता था, ना ही दीपक होता था, और फायर ही नहीं था तो लाइट कहाँ से होगी। सो चिल्ड्रन ये जो केव्स होती थी वो बहुत अंधकारमय होती थी, डार्क होती थी, लेकिन चिल्ड्रन ये केव्स जो होती थी वो बहुत सेफ होती थी क्योंकि लोग इनके अंदर जब रहते थे तो वो अपने आप को बहुत प्रोटेक्टेड फील करते थे जंगली जानवरों से, है ना, दुश्मनों से और गंदे गंदे मौसम से कि तूफान आ गया, आंधी आ गई, ओले पड़ रहे हैं, बारिश हो रही है। At least they were safe inside these caves children, and that is why it is saying कि केव्स डार्क थे but the caves were safe, है ना, सुरक्षित थे। Caves were dry, caves were home. और केव्स क्या थे? सूखे होते थे, है ना। बाहर जाए, जंगल होता था उस टाइम पे, तो अब जंगल में मिट्टी है, गीली है, बारिश हो रही है, ओले पड़ रहे हैं, सही नहीं है, हर जगह गीला कीचड़ है। कम से कम केव्स क्या होते थे? ड्राई होते थे, सूखे होते थे। और इसलिए चिल्ड्रन उस समय के लोगों के लिए केव्स ही उनके क्या थे? घर थे। They were home, these caves were home of those people children जो सालों पहले रहते थे, like early man. All right, so you came to know कि अर्ली मैन पहले कहाँ रहते थे? वो इस तरह के केव्स में रहा करते थे children. Okay, then scientist find many things in the caves. अब मैंने क्या बताया था जैसे आपको कि जो हमारे साइंटिस्ट हैं चिल्ड्रन, अब हमें कैसे पता कि सालों पहले लोग केव्स में रहते थे? हमें पता चला because of the help of our scientist, जो हमारे वैज्ञानिक हैं, जो साइंटिस्ट हैं, तो जो इन्हीं चीज़ों की खोज करते रहते हैं, डिस्कवरी करते रहते हैं, उन्होंने चिल्ड्रन बताया काफ़ी कुछ केव्स के बारे में। They find many things in the caves, काफ़ी कुछ इन केव्स के बारे में उन्होंने बताया। क्या बताया?
They find tools, उनको चिल्ड्रन टूल्स मिले, औजार मिले। Okay, they found tools. They find arrowheads, और उनको क्या मिलते हैं? एरो हेड्स मिलते हैं, जिससे क्या करते हैं वो? शिकार करते हैं। अब चिल्ड्रन उस टाइम पे तो खाना वाना अवेलेबल होता नहीं था कि बढ़िया दाल रोटी सब्जी मिल रही है। चिल्ड्रन उस समय ये लोग शिकार किया करते थे। किसका शिकार करते थे? जानवरों का शिकार करते थे और बिना पकाए उस रॉ मीट को खाते थे। तो शिकार कैसे करते होंगे चिल्ड्रन? उनके पास में क्या होते थे? टूल्स होते थे, औजार होते थे, और उनके पास में एरो हेड्स होते थे जिसको फेंक के वो चिल्ड्रन एनिमल्स को मारा करते थे, हंट किया करते थे। And they find some of the first art drawn by people. और चिल्ड्रन उनको क्या मिलते हैं जब वो डिस्कवरी करते हैं साइंटिस्ट, जब वो खोज करते हैं तो इनको ये सारी चीज़ें तो मिलती ही हैं, साथ में चिल्ड्रन उनको मिलती हैं उस टाइम के लोगों की पिक्चर्स, ड्राइंग्स, आर्ट वर्क जो वो बनाया करते हैं। ओके, तो चिल्ड्रन आप सोचो साइंटिस्ट किस तरह से खोज किया करते हैं। वो लोग पहले पूरी चीज़ों को देखते हैं, ध्यान से देखते हैं, हर एक पत्थर को देखते हैं, हर एक चीज़ को देखते हैं, और उसके बाद चिल्ड्रन हमें ये बताते हैं कि उस समय के लोगों के पास में औजार होते थे, टूल्स होते थे, एरोहेड्स होते थे, और उस समय के आर्ट वर्क के बारे में बताया करते हैं। ओके चिल्ड्रन, सो ये सारी चीज़ें आज अगर हमें पता है तो क्यों पता है? क्योंकि हमारे साइंटिस्ट ने हमें ये सब बताया है। ओके, सो चिल्ड्रन अगर आपको आर्ट देखना है उन टाइम, उस टाइम के लोगों का, then you must visit Bhimbetka. वहाँ पे चिल्ड्रन आपको केव्स के ऊपर छोटी-छोटी ऐसी चिल्ड्रन आकृतियाँ दिखेंगी, आर्ट दिखेगा जो सालों साल एंशिएंट के जो लोग थे, अर्ली मैन थे, वो अपना आर्ट बनाया करते थे इन पत्थरों पे। अब आप सोचो चिल्ड्रन, ड्राइंग बुक में ही पेंसिल या पेन से जब ड्राइंग बनाते हैं तो कितना मुश्किल होता है। उस समय जब children there were no pens, there were no colours, लोग स्टोन की मदद से ही उसको शार्प करते थे और इन केव्स पे चिल्ड्रन ड्राइंग बनाया करते थे। और ये सब हमें कैसे पता चला? Because of the help of our scientist. Okay, so understood कि हमें क्या-क्या पता चला कि उन-, हमें पता चला कि उनको टूल्स हैं उनके पास में होते थे, उनके पास में एरो हेड्स होते थे जिससे वो एनिमल्स का हंट किया करते थे, और चिल्ड्रन उनके फर्स्ट आर्ट के बारे में भी हमें मालूम चला। नहीं, long ago People in parts of India built stone circles. Children, उसी समय कुछ लोग जो इंडिया के पार्ट में रहते थे वो क्या बनाते थे? Stone circles. Stone circles अब क्या होता है? So children, can you see these stones? They are made in the form of circles children. So उस समय लॉन्ग अगो, उसी समय जब अर्ली मैन का एरा था, टाइम था, तब साइंटिस्ट ने एक और चीज खोज निकाली। क्या निकाली कि जो लोग कुछ पार्ट्स इंडिया के में रहते हैं वो लोग बनाते हैं stone circles like this. Okay, जब लंबे लंबे स्टोन्स चिल्ड्रन होते थे और वो सर्कल राउंड फॉर्म में बनाया करते थे। सपोज अगर ये सर्कल है तो यहाँ ऐसे ऐसे आपके लंबे लंबे ऊंचे ऊंचे स्टोन्स लगे रहते थे और इनको क्या बोला करते हैं? स्टोन सर्कल्स, है ना। स्टोन्स हैं बट सर्कल के फॉर्म में बने हैं, तो that is why we are calling them stone circles. Okay, then they used more than 2000 stones to make some circles. अब चिल्ड्रन, ऐसे सर्कल बनाने के लिए आपको कितने स्टोन्स लगे होंगे? पांच, चार, दस? No children, they used more than 2000 stones to make such stone circles. तो उस समय के जो लोग होते थे चिल्ड्रन, जो स्टोन सर्कल्स बनाते थे, उनको कितने स्टोन्स चाहिए होते थे? More than 2000 stones. They used small stones to make many circles. और ये छोटे छोटे स्टोन्स को यूज करके चिल्ड्रन वो क्या बनाते थे? सर्कल बनाते थे। They used small stones to make many circles. ऐसे बहुत सारे सर्कल्स वो छोटे छोटे स्टोन्स को यूज करके बना लेते थे। They used big stones to make other circles. और बड़े बड़े स्टोन्स को यूज करके और अलग-अलग तरह के सर्कल्स बनाया करते थे। सो चिल्ड्रन कितने क्रिएटिव थे सोचो हमारे अर्ली मैन, है ना। पहली बात तो चिल्ड्रन उनके पास ना तो ट्रांसपोर्ट होता था ना गाड़ियां होती थी, उसके बावजूद चिल्ड्रन 2000 से ज़्यादा स्टोन्स को पहले वो कलेक्ट किया करते होंगे और उसके बाद ऐसा स्टोन सर्कल बनाते थे वो। सोचो कितनी मेहनत का काम किया करते थे हमारे एंशिएंट लोग, इजंट इट? इतना आसान नहीं है चिल्ड्रन। आप एक पत्थर आराम से उठा के मेरे को दिखा दो, हम लोग को तब समझ में आएगा कि it is a so much hard working. So just imagine that these early men children, when there were no as such things available to carry such stones, they used to carry 2000 stones to make these stone circles, है ना। तो अब आप सोचो छोटे स्टोन्स को यूज करके भी सर्कल बना रहे हैं, बड़े-बड़े पत्थर को यूज करके भी सर्कल बना रहे हैं, है ना। तो कितनी मेहनत का काम करते थे कौन? Early man, long time ago. Okay.
Then the stone circles helped people watch the sun, moon, planet, stars move in the sky. और चिल्ड्रन, ये जो स्टोन सर्कल्स है ना, ये लोगों को मदद किया करते थे क्या? सन को देखने में, मून को देखने में, स्टार्स को देखने में, प्लैनेट्स को देखने में, और इसलिए चिल्ड्रन स्टोन सर्कल्स बनाया जाता था। आप सोचो चिल्ड्रन, वो कितने ब्रेनी होते थे, है ना, कितना उनके अंदर आइडिया था कि अगर हमको सन देखना है अच्छे से, मून देखना है, स्टार्स देखना है, तो इस तरह से सर्कल बना लो एंड देन आराम से बैठ के सारी चीज़ें स्काई पे देखो, है ना। सो, क्या करते थे? The stone circles helped people to watch the sun, moon, planets and stars move in the sky. The stone circus circles helped them to tell the time and also children, ये जो स्टोन सर्कल्स थे वो उनको समय बताया करते थे कि सूरज की पोजीशन कहाँ है अभी, फिर सूरज की पोजीशन कहाँ है अभी, और इस तरह से children they use to tell the time. Okay, क्योंकि उस समय वॉच या क्लॉक अवेलेबल नहीं थी, सूरज की, सन की पोजीशन को देख के ही समझा जाता था कि क्या समय हो रहा होगा दिन का। Okay, so these stone circles were very helpful children. क्या क्या देखने में मदद करते थे? Sun, moon, stars, planets and also they were helpful to tell them the time children. Okay, so this is about the stone circles. और स्टोन सर्कल्स कैसे बनते थे? छोटे स्टोन से ही बनते थे, बड़े स्टोन से ही बनते थे। और कितने स्टोन्स लगते थे? More than 2000 stones children. And I am telling you children, it is not an easy job, it is very difficult job children, क्योंकि जब आपके पास में गाड़ियाँ नहीं है, तांगा नहीं है, तो आप कैसे इनको ढो ढो के इतना बड़ा बड़ा स्टोन सर्कल्स बनाते होगे? बट वो बनाते थे चिल्ड्रन, क्योंकि उनको बहुत सारी चीज़ें डिस्कवर करनी थी, isn't it? So this was the chapter children, stories in stones, जहाँ पर हमने पता चला कि स्टोन्स ने हमें क्या-क्या चीज़ें बताई हैं, क्या-क्या चीज़ें हमें बताने में मदद करी है, इंफॉर्मेशन देने में हेल्प की है। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में चिल्ड्रन हम इसी चैप्टर की करेंगे एक्सरसाइज। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade 12 free videos and free education. Thank you.